खला स्टूडेंट बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है अभी वो वक्त है जब हम सब एक साथ मिलकर सपोर्ट करें आपको पता है कि पिछले 24 घंटे में बड़े बड़े यूटुब एकाउंट टूटर एकाउंट हैक किये जा रहे है बैराख ओबामा का एकाउंट हैक कर ग एक्जामपू नाम का एक चैनल है जो इस्पेसली जेनरल कॉंपेटिशन के लिए फेमस है दो साल के अंदर में करीब 35 लाग सब्सक्राइबर उन्होंने गेन किया करीब 21,000 से जादा उनकी विडियो थी तो बहुत अच्छा मेहनत था उनका पहले वाई-फाई में पढ़ा बहुत ग्रो किया है 35 लाग का परिवार उन्होंने बनाया है 35 लाग बच्चे उससे बेनिफिटेड होते थे लेकिन अभी लास्ट 24 आवर में चैनल हैक कर ली गई है पता चल रहा है कि सुबा से ही उसके चैनल में कोई बिटकोईन की विडियो आरिये जमनी करके और और भी कुछ-कुछ यूटूब चैनल हैक किये गए है तो हम लोग चाहते हैं कि एक कैंपेंग चलाया जाए ताकि वैसे जो डेडिकेटेड चैनल है जो सच में मेहनत कर रही है बच्चों के लिए उन सारे चैनल को वापस लाया जाए तो हम लोग इसको करेंगे कैसे वेल मेरे पा education की channel है इसलिए मैं ज़्यादा support कर रहा हूँ और मैं भी एक teacher हूँ तो मुझे पता है एक teacher की मैनत क्या है और student ही इस channel को बनाया है अगर आपको का support नहीं मिलेगा तो channel नहीं बनेगा तो आप क्या करोगे कि bring back exam put लिखना और किसको बताना चाहते हूँ आप तो add the rate करके आप लिखोगे वाइटी creators को पहला ठीक है दूसरा आपको लिखना है add the rate YouTube इंडिया को आपको बताना है तीसरा add the rate वाइटी creator इंडिया लिखना है ठीक है बात बाकी आप टेक्निकली मेरे से ज़्यादा sound हो आप लोग सोसल मेडिया पे ज़्यादा time spent करते हो तो please इसको एक दम ट्रेंट करवा दो ट्विटर पर ताकि ऐसे ऐसे dedicated channel कम से कम आ सके अभी COVID-19 के कारण कुछ लोग को रोजगार था उसमे teacher लोग dedicatedly पढ़ा रहे थे बच्चो बच्चे भी पढ़ रहे थे free of cost वहां पर पढ़ाई जाती थी और 35 लाख का परिवार खाऊ वहां पर तो एक बहुत बड़ा सच में कमाल के teacher हैं वो सारे के सारे तो हम लोग चाहते हैं कि वो channel वाफस आ जाए तो इसमें आप लोग का support चाहिए आप लोग जितना ज्यादा इसे tweet करेंगे तो उसके इसाब से YouTube वाला भी respond करेगा और जदी से ये channel आ जाए ताकि और आप लोग भी aware रही है अगर आप लोग भी किसी तरह की YouTube channel चलाते हैं तो हलाकि इनोंने हर तरह के security maintain किया है लेकिन फिर भी पता नहीं क्या technical reason के कारण ये hack हो गया है तो पहले हम लोग चाहते हैं कि इसको वापस लाए जाए जरूर support कीजिए Bye, thank you